जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, मई के महीने में कई ग्रहों की स्थिति बदल रही है और इन ग्रहों की स्थिति बदलने से बड़ा फेरबदल होने वाला है, कुछ अच्छे योग बनने वाले हैं, उनका अच्छा प्रभाव इस मई के महीने में आपको देखने को मिलेगा। राहु जो कि पिछले कुछ महीनों से वृषभ राशि में मौजूद हैं, इस महीने के शुरू होते ही वृषभ राशि के साथ कई ग्रहों की युति होगी। वृषभ राशि में राहु के साथ कई कई ग्रहों की युति होगी। एक मई को बुध वृषभ राशि में आ जाएंगे, उसके बाद चार मई को शुक्र वृषभ राशि में आ जाएंगे, चौदह मई को सूर्य का वृषभ राशि में गोचर होगा। इस तरह से ये चार ग्रह एक साथ होंगे और चतुर्ग्रही योग बनेगा। अब इन योगों का जो प्रभाव है वो सभी बारह राशियों पर होगा, लेकिन ये जो योग है इसका प्रभाव सबसे अधिक सात राशियों पर देखने को मिलेगा, जो कि शुभ प्रभाव होगा। तो आज की इस वीडियो में हम उन्हीं सात राशियों के बारे में जानेंगे जिनके ऊपर इस चतुर्ग्रही योग का प्रभाव बड़ा ही शुभ होने वाला है। तो क्या-क्या इस योग से उनको मिलेगा, क्या लाभ होगा, क्या सावधानी रखनी है, सब कुछ जानेंगे इस वीडियो में। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटा सा निवेदन है, चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो नीचे जो लाल सब्सक्राइब का बटन है उसको दबा दें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय-समय पर सभी जानकारियाँ प्राप्त होती रहेंगी। दोस्तों, जिन सात राशियों की हम बात कर रहे हैं उनमें जो सबसे पहली राशि है वो है शुक्र की राशि, वृषभ राशि। वृषभ राशि में ही ये तीन ग्रह इकट्ठे होंगे और राहु जो कि वृषभ राशि में ही बैठे हुए हैं। अब चतुर्ग्रही योग इसी राशि में बनेगा। एक मई से बुध और राहु की युति, चार मई से शुक्र राहु बुध की युति और चौदह मई से सूर्य के आने से चतुर्ग्रही योग। तो ये महीना आपके लिए काफ़ी ऊर्जावान रहेगा, सक्रिय आप काफ़ी नजर आएंगे अपने कामकाज को लेकर, काम करने का उत्साह होगा, आपकी बुद्धि बड़ी तीव्र होगी, निर्णय लेने की क्षमता बढ़ेगी, आप अपने सभी कार्यों को बड़ी ही कुशलता के साथ कर पाएंगे और लाभ भी कमा पाएंगे आप। आपकी राशि का स्वामी शुक्र जो चार मई को वृषभ राशि यानी अपनी राशि लगन में आने वाले हैं। अब जब कोई भी ग्रह अपनी लगन में होता है, अपने घर में होता है, तो बड़ी पावरफुल स्थिति में होता है, लेकिन राहु यहाँ कहीं ना कहीं इनको पीड़ित कर रहा है। फिर भी भाग्य का पूरा साथ मिलेगा, बस स्वास्थ्य का ही ध्यान रखना है। आप इस दौरान जितना अधिक प्रयास करेंगे कार्यक्षेत्र में उतनी प्रगति आपको मिलेगी, क्योंकि राहु जो होते हैं वो शनि के छाया ग्रह है और यहाँ आपके प्रयासों से आपको लाभ जरूर मिलेगा। लाइफ में रोमांच भी होगा, भौतिक सुखों की प्राप्ति भी होगी, लेकिन किसी भी कार्य में संयम के साथ आपको कार्य करना है, यानी संयम बरतना होगा आपको। अति उत्साह में गलत कदम उठा सकते हैं, तो उसका ध्यान रखें और सेहत का भी ध्यान रखें।
इस दौरान आपकी जो राशि के जो बेरोजगार लोग हैं वो अगर प्रयास करते हैं तो उनके लिए नौकरी के चांसेस भी सबसे अधिक होने वाले हैं। अब दूसरी राशि है मिथुन राशि। मिथुन राशि वाले लोगों के लिए ये कुंडली में शनि जो है वो अष्टम भाव में है और बारहवें भाव में ये चतुर्ग्रही योग बना है। अष्टम भाव का शनि यहाँ इन रिजल्ट बहुत अच्छे देगा। जो शोध के क्षेत्र से जुड़े हैं उनको अच्छी सफलता प्राप्त होगी। नौकरी करने वाले लोगों को प्रमोशन के योग बनेंगे। चौदह मई को सूर्यदेव जैसे ही बारहवें भाव में आएंगे तो कानूनी मामलों में सफलता मिलने का योग बनेगा। जो अटके हुए कुछ काम थे चौदह मई से वो सभी पूरे होने शुरू हो जाएंगे। लेकिन राहु आपके लिए आंखों की तकलीफ दे सकता है। आंखों संबंधी कुछ बीमारी हो सकती है, गले संबंधी कुछ बीमारी हो सकती है, या पहले से कुछ ऐसी परेशानी है तो आपको ज़्यादा ध्यान रखने की आवश्यकता होगी। तीसरी राशि की बात करते हैं। तीसरी राशि है बुध की राशि, कन्या राशि। कन्या राशि वाले लोगों के लिए सूर्य का ये जो इन योगों का प्रभाव है, राहु और सूर्य ये नवम भाव में स्थित ग्रहण दोष का निर्माण तो करेंगे, लेकिन आप अगर मेहनत करते हैं अपनी बुद्धि से, अपनी कार्यकुशलता से, आप लाभ भी कमाएंगे, आगे भी बढ़ेंगे, अपने परिवार की तरफ भी ध्यान देंगे। प्रेम संबंध के मामलों में भी ये समय अनुकूल होगा। जो अविवाहित लोग हैं उनके लिए विवाह का प्रस्ताव आ सकता है और विवाह की बातें पक्की हो सकती हैं। तो ये आपके लिए जो चतुर्ग्रही योग है ये कई मायनों में अच्छा रहेगा, लेकिन आपको सूर्यदेव को तांबे के पात्र से जल जरूर देना है प्रतिदिन, और हो सके तो गुड़ या गेहूं का दान करें, गेहूं नहीं तो आटे का दान करें, तो बहुत अच्छे रिजल्ट आपको देखने को मिलेंगे। अब अगली राशि, अगली राशि है मकर राशि। मकर राशि वाले लोगों के लिए संतान पक्ष को लेकर जो चिंताएं थी वो सभी समाप्त होंगी। अगर आप कहीं इन्वेस्टमेंट करना चाहते थे, आपने कुछ मन बनाया हुआ है, तो थोड़ा सा आपको रुकना होगा, थोड़ा समय रुकें, उसके बाद आप इन्वेस्टमेंट करें। महिलाओं के लिए खास तौर से ये चतुर्ग्रही योग बेहद अच्छा रहने वाला है। जो लोग उच्च शिक्षा के लिए प्रयास कर रहे हैं उनकी मेहनत रंग लाएगी। अगर आप विदेश जाने के लिए प्रयास कर रहे थे तो वहाँ से भी आपको गुड न्यूज़ मिल सकती है। जो विदेश से जुड़ा हुआ कारोबार करते हैं, कुछ भी काम करते हैं या विदेशी कंपनी में काम करते हैं, उनके लिए फ़ायदे के योग बनेंगे। सूर्य का प्रभाव चौदह मई से सबसे अधिक, सबसे उत्तम आपको देखने को मिलेगा। अब अगली राशि की बात करते हैं जो कि है कुंभ राशि। ये शनि की राशि है और सूर्य, राहु, बुध, शुक्र सभी चार ग्रह आपके पंचम भाव में मौजूद हैं। चतुर्ग्रही योग बनेगा, चंद्रमा भी यहाँ गोचर करेंगे तो पंचग्रही योग बन जाएगा। इस राशि के लोगों को कानूनी मामलों में सफलता प्राप्त होगी।
कोई आपका कोर्ट केस चल रहा है तो वहाँ आपको अच्छे रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे। सरकारी क्षेत्र से जुड़े हुए जो कार्य हैं वो बड़ी आसानी से बन जाएंगे। लेकिन राहु क्योंकि पंचम भाव में है तो आपको वाहन सावधानी पूर्वक चलाना होगा। वाहन चलाते समय सावधानी रखें, रोड पर चलते समय भी आपको सावधानी रखनी होगी और माता की सेहत के लिए थोड़ी सी चिंता रह सकती है। बाकी कामकाज के मामले में ये समय आपके लिए अच्छा है। अब अगली राशि है कर्क राशि। छठी राशि है कर्क राशि, जो कि चंद्र की राशि है। इस दौरान आप अपने शत्रुओं पर हावी रहेंगे, अपने विरोधियों पर हावी रहेंगे। कर्क राशि के ग्यारहवें भाव में ग्रहण दोष है, तो आपको जो आय संबंधी परेशानियां हैं वो थोड़ा परेशान कर सकती हैं। लेकिन जो डेली इनकम वाले लोग हैं उनके लिए ये समय काफ़ी अनुकूल है। पारिवारिक जीवन के लिए भी समय काफ़ी अनुकूल है। जीवन साथी के साथ अच्छा तालमेल होगा, परिवार के सभी लोगों के साथ अच्छा तालमेल होगा। अगर विदेश यात्रा के बारे में सोच रहे थे तो वो आपकी पूरी हो सकती है, आपकी बनाई गई योजनाएं पूरी हो सकती हैं। लव लाइफ अच्छी होगी। बाकी चीज़ों के लिए ये समय काफ़ी अनुकूल है। अब सातवीं और अंतिम राशि जो कि है सिंह राशि, ये सूर्य की राशि है। इस राशि वाले लोगों के लिए इस दौरान सबसे जो अधिक समय, जो सबसे अधिक लाभ मिलने वाला है वो प्रॉपर्टी से जुड़े कामों में अच्छा लाभ मिलेगा, या जो लोग लोहे का काम करते हैं उनके लिए बहुत अच्छा समय रहेगा। आप अपने विरोधियों को परास्त कर पाएंगे, प्रेम संबंध भी अच्छे रहेंगे। लेकिन पैसों का जब आप लेन देन करें तो उसमें सावधानी बरतें, किसी पर ज़रूरत से ज़्यादा विश्वास ना करें। और जो शेयर मार्केट से जुड़े लोग हैं उनके लिए भी ये समय काफ़ी अनुकूल रहेगा। तो ये वो सात राशियां थीं जिनके लिए चतुर्ग्रही योग इस मई के महीने में बड़ा लाभदायक रहने वाला है। और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें।